मोस्ट welcome मेरे नए वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं Shahrukh Khan को लेकर। दोस्तों बात करने वाले बेसिकली आप सभी जानते हैं Shahrukh Khan भाई भारत के अंदर ही पॉपुलर नहीं है, आप जानते हैं Shahrukh Khan भारत से ज़्यादा, जी हाँ दोस्तों, ओवरसीज़ के अंदर भाई पॉपुलर है। ऐसा कोई देश नहीं है जहाँ पर भाई Shahrukh Khan को नहीं जाना जाता है, उनकी पॉपुलरिटी हर जगह है। बेसिकली आप सभी जानते हैं इस चीज़ को लेकर। तो दोस्तों इस बार के जो नेशनल अवार्ड्स हैं उसके लिए Shahrukh Khan का नाम भाई सबसे ऊपर चल रहा है। इसके पीछे कारण है कि नेशनल अवार्ड्स उनकी परफॉर्मेंस Jawan के लिए उन्हें बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिल सकता है। और आपको पता है अभी Dada Sahab falke awards मुंबई के अंदर आयोजित किए गए थे, जहां भाई Shahrukh Khan ने अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दिया और उसके लिए उन्हें बेस्ट फिल्म और बेस्ट एक्टर का अवार्ड भी जीता। अब हम बात करते हैं कि नेशनल जो अवार्ड्स है वो बेसिकली अभी दिया जाने वाला है और Shahrukh Khan की दावेदारी Jawan फिल्म के लिए वैसे बहुत ज़्यादा है। और आपको पता है कि Shahrukh Khan ने जो कारनामा कर दिखाया है उसके बाद जो केंद्र सरकार है भाई वो उनको मानती है कि इससे बड़ा कोई ग्लोबल स्टार नहीं है। जहाँ पर Narendra Modi जिस काम को नहीं कर पा रहे थे वहाँ पर आपको पता है कतर के अंदर हमारे आठ जो ऑफिसर्स थे वो फंसे हुए थे, किसी प्रकार से उनको आज़ाद नहीं कराया जाता। बट उन गल्फ़ कंट्रीज़ के अंदर दोस्तों Shahrukh Khan का जलवा है। प्रधानमंत्री मोदी ने फ़ोन किया और उनसे रिक्वेस्ट की भाई वो जाएं और बात करें। Shahrukh Khan वहाँ गए और Shahrukh Khan का रिस्पेक्ट आपने देखा होगा किस प्रकार वहाँ पर रिस्पेक्ट किया गया। वहाँ के प्रधानमंत्री हाथ जोड़े, उनका मोस्ट welcome किया और जो आठ ऑफिसर थे उनको भाई रिहा भी किया गया। इतना बड़ा ग्लोबल स्टार है तो केंद्र सरकार भी मानती है भाई ये ये है बंदा, असली टैलेंटेड बंदा ये है। उसके बाद दोस्तों ये खबरें निकल कर आई कि Narendra Modi सरकार ने फाइनल कर दिया है कि National award देना ही है, तो भाई ऐसे लीजेंड कलाकार अर्थात Shahrukh Khan को ये अवार्ड देना चाहिए। तो विश्वसनीय सूत्रों से भाई ये खबर आ रही है कि जो National award है ना इस बार देने वाले हैं Jawan फिल्म के लिए Shahrukh Khan को लिए, केंद्र सरकार मन बना चुकी है कि National award देना है तो Shahrukh Khan को ही देना है। और बेसिकली उनकी जो फिल्में आपको पता होगा, आपको जो फिल्में थी स्वदेश, स्वदेश के लिए वो डिजर्व करते थे, लेकिन भाई स्वदेश के लिए भी उनको नहीं दिया गया। अब उस समय शर्मिला टैगोर ज्यूरी में थी और भाई बेसिकली हम तुम के लिए सैफ अली खान को दे दिया गया, जबकि वो डिजर्व भी नहीं करता था। यार क्या मजाक बना रखा है। कंगना रनौत जिनको दो तीन बार National award दे दिया, भाई कंगना रनौत को डिजर्व ही नहीं करती है, लेकिन वो उनको आपको पता है कि कंगना रनौत क्या करती है, भाई वो चापलूस नंबर वन है और इसी वजह से उनको National award दिया गया, चापलूसी की वजह से दिया गया, उनके काम की वजह से दोस्तों उनको National award नहीं दिया गया है। तो भाई अब इसके अंदर Jawan की जो स्टोरी ज़बरदस्ती और Jawan में जो प्रॉब्लम्स दिखाई गई हैं, समस्या दिखाई गई है, उसको भाई बीजेपी कांग्रेस भी अलग अलग देख रही है। कांग्रेस मानती है वो बीजेपी के खिलाफ है, बीजेपी मानती कांग्रेस के खिलाफ है। बेसिकली वो किसी के खिलाफ नहीं हो भाई, सिस्टम के खिलाफ है। लेकिन बेसिकली अब केंद्र सरकार ये फैसला कर चुकी है कि भाई National award अगर देना है तो फिर भाई Shahrukh Khan को ही देना है, उनकी फिल्म को देना है, उनके रुतबे को देना है। क्योंकि आज ओवरसीज़ के अंदर ये कहते हैं भाई आप Shahrukh Khan के देश से, तो भारत का इतना बड़ा सम्मान इस बंदे ने किया है, तो भाई केंद्र सरकार भी अब अब मन बना चुकी है कि अवार्ड देना है तो Shahrukh Khan को देना है। तो भाई National award तो Shahrukh Khan को मिल रहा है। आप क्या सोचते हैं इस बारे में, अपनी राय ज़रूर बताएं और क्यों ना मिले इतनी बेस्ट फिल्म के लिए। बाकी आप क्या सोचते हैं भाई, अपनी राय से जल्दी लिखिए कमेंट बॉक्स में, क्या Shahrukh Khan को मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए।